नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एक 40 फीट बाई 29 फीट में बना हुआ घर का नक्शा दिखाने वाला हूँ। और इस नक्शा में आपको तीन Bedroom के अलावा हॉल, डाइनिंग एरिया, किचन के साथ साथ सीढ़ी भी देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले बात करेंगे इस बनने वाला घर का फ्रंट व्यू का, तो आपको 40 फीट का फ्रंट भी मिलता है। लगभग बीचों बीच इस घर के लिए मेन डोर मैंने प्रोवाइड किया हुआ है। मेन डोर का साइज़ का बात कर लिया जाए तो चार फीट बाई सात फीट का ये डोर होने वाला है, जबकि और सामने की तरफ आपको दो विंडो देखने को मिल जाता है। पहला विंडो यहाँ पे है और दूसरा विंडो यहाँ पे है। अगर आप इस दोनों विंडो और ये जो बनने वाला दरवाज़ा है उसको एक अच्छे डिज़ाइन के साथ, अच्छे कॉम्बिनेशन के साथ बनाते हो तो आपको एक सुंदर सा फ्रंट व्यू भी मिल सकता है। उसके साथ साथ जो सीढ़ी का लैंडिंग है उसे भी मैंने आप देख सकते हो अंदर ही प्रोवाइड किया हुआ है, अंदर ही डिज़ाइन किया हुआ है। जैसे ही आप घर में इंटर करते हो तो आपको मिल जाता है हॉल के साथ साथ यहाँ पे डाइनिंग एरिया। साइज़ का बात कर लिया जाए तो 22 फीट बाई 14 फीट का इसका साइज रखा गया है। उसके साथ में इसके बाएं साइड में आपको एल शेप में यहाँ पे बना हुआ दिख जाता है किचन प्लेटफॉर्म। साइज़ का बात कर लिया जाए तो 9 फीट बाई 14 फीट का इसका साइज रखा गया है। यहाँ पे मैंने सिंक भी डिजाइन किया हुआ है। सामने की तरफ एक विंडो आपको मिल जाता है। उसके साथ साथ दाहिने साइड का बात किया जाए तो 6 फीट चौड़ा मैंने इस घर के लिए सीढ़ी डिजाइन किया हुआ है। इस तरीका से आप आते हो और बिल्कुल क्लॉकवाइज आप इस सीढ़ी का इस्तेमाल करते हुए इस घर के छत पे चले जाते हो। उसके साथ साथ मैं बता दूं कि इस घर में आपको तीन Bedroom देखने को मिलता है। इस कॉर्नर वाला Bedroom का बात किया जाए तो 12 फीट 6 इंच बाई 13 फीट का है। यहाँ पे डबल विंडो मैंने प्रोवाइड किया हुआ। उसके साथ साथ बीच वाला जो Bedroom है उसका साइज भी सेम है, 12 फीट 6 इंच बाई 13 फीट। उसके साथ साथ ये तीसरा Bedroom है जिसका साइज भी सेम मैंने रखा हुआ 12 फीट 6 इंच बाई 13 फीट का। तो इस तरीका से पीछे की तरफ आपको तीन Bedroom देखने को मिल जाता है। हालांकि विंडो यहाँ पे आप जो कॉर्नर वाला रूम है वहाँ पे डबल विंडो देखने को मिलता है और ये जो बीच वाला है वहाँ पे आपको एक विंडो देखने को मिलता है। कॉलम का बात कर लिया जाए तो देख सकते हो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, टोटल बारह कॉलम का डिज़ाइन मैंने किया हुआ है। और जो बारह कॉलम है देख सकते हो बिल्कुल एक दूसरे के सीध में अभी आपको नज़र आ रहा है। इधर से भी आप मिला सकते हो या फिर इधर से भी आप मिला सकते हो। तो इस तरीके से कॉलम पोजिशनिंग मैंने इस घर के लिए रखा हुआ है। अगर आप एक तला तक घर बनाना चाहते हो तो नौ इंची बाई नौ इंची का कॉलम में भी आपका काम चल सकता है। अगर आप दो तला या फिर उससे ज़्यादा ले जा सकते हो तो आपको नौ इंची बाई बारह इंची का कम से कम कॉलम का साइज़ कर लेना होगा। तो इस तरीका से अगर आप एक 40 फीट बाई 29 फीट में घर बनाना चाहते हो तो इस तरीका से आप इससे मिलता जुलता पैटर्न पे अपना घर भी बना सकते हो। दोस्तों ये मैंने किसी के रिक्वायरमेंट के अनुसार बनाया हुआ है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो आप इसकी स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। उसके साथ साथ एक बात और बता दूँ कि इस घर का जो बाहरी दीवार होगा वो दस इंची का होगा और अंदर वाला दीवार आप देख रहे हो जो पार्टीशन वाला है वो पाँच इंची का है, जबकि सीढ़ी वाला जो तीनों तरफ से मैंने डिजाइन किया हुआ है इसका दीवार वो दस इंची के साथ डिजाइन किया हुआ है। तो वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you so much.